मिल्की निपल डिस्चार्च, मिल्क भार आना चाती से तो ये कॉमनली जब ब्रेस्ट फीडिंग चल रही होती है तभी मिल्क आता है बट एक और बहुत कॉमन कारण जो आजकल हमारे देश में देखा जा रहा है कि पेशन्स में जिनमें प्रोलाक्टन की मात्रा प्रोलाक्टन एक हॉर्मोन है अगर उसकी मात्रा बड़ी होई आती है तो उसके अंदर भी कई बार चाती से मिल्की निपल डिस्चार्ज या दूज जैसा डिस्चार्ज आ सकता है तो ये जो prolactin की मातरा बड़ी होने के कारण है इसके क्या क्या कारण है इसके कारण है सबसे पहले hypothyroidism अगर आपके thyroid आपके शरीर के अंदर उसकी मातरा कम है तो भी prolactin बड़ा हुआ हो सकता है या फिर कई बार ये एक hormonal change हो जाता है शरीर के अंदर इस hormonal change का एक कारण एक pituitry या brain के अंदर एक छोटी सी कई बार non-cancerous गांट की वज़े से भी prolactin की मातरा बढ़ सकती है तो अगर आप breastfeeding नहीं करवा रहे हैं आपको छाती से दूज जैसा discharge आते हुए दिखता है तो आप बिना कोई time waste किये आपको doctor के बास जाना चाहिए आपके doctor आपको examine करके और देखेंगे कि आपको prolactin के test की ज़रूरत है या नहीं प्रोलाक्टिन का test अगर बढ़ा हुआ आता है उसके कारणों को खोजा जाता है और यह जो prolactin की मातरा है यह दवाई के माध्यम से भी ठीचाहिए